अतिरुपती प्रसाद विवात के बाद सबसे अमीर मंदिरों में शामिल मुंबई का सिधी बिनाएक मंदिर भी सवालों में है इनी टीवी के हाथ कुछ चौकाने वाली तस्वीरे लगी हैं जिसमें चूहों द्वारा कुत्रे हुए महाप्रसाद लड्डू नजर आ रही है प्रसाद के ट्रे पर विचूहे के बच्चे दिख रही हैं दिखाते हैं आपको इचोकाने वाली तस्वीरें जिस पर मंदिर को सफाई देनी पड़ी। विशाल पाठील की रिपोर्ट देती है। चूहों निकाटे प्रसाद के पैकेट्स महाप्रसाद में मिलने वाले लड़ू चूहों द्वारा कुतरे हुए दिखे। तिरुपती के बाद अब मुंबई का प्रसिध सिध्य विनायक मंदिर सवालों में है। मुंबई के मशूर सिध्य विनायक मंदिर में रोजाना दूर दूर से आने वाले भक्तों की भीड दिखती है। हर दिन करीब 50,000 लड़ू महाप्रसाद के तौर पर यहां भक्तों को बाटे जाते हैं। लेकिन भक्तों की आस्था को चोट पहुचाने वाली ये तस्वीरें एंडी टीवे के हाथ लगी हैं। चूहों द्वारा कुतरे हुए लड़ू और लड़ू के पैकेट्स के साथ ही लड़ूों की बड़ी सी ट्रे में पैकेट्स के ऊपर पड़े हुए चूहे के छोटे-छोटे कई बच्चे तस्वीरों में साफ देखे जा सकते हैं। सिद्धी विनायक के महाप्रसाद की शुद्धता पर सवाल खड़े करने वाली इन तस्वीरों पर सिद्धी विनायक टेंपल ट्रस्ट की सचे विनापाटिल का कहना है कि इसकी जांच होगी। फिर भी हम इसकी जाच हमारे प्रशास की इस तर पर करेंगे। लंबी कतार गुजारने के बाद मंदिर से जो महाप्रसाद मिलता है वो बड़ी विश्वास से गरहन किया जाता है। लेकिन जिस तरह की ये तस्वीरे सामने आ चुकी है इसे एक ही साबित होता है भक्तों के साथ एक खिलवार है। विडियो जन्रलीस जितेंद्र भागमारे के साथ विशाल पाटील एंडी टीवी इंडिया। लेकिन जजे चुकी है।